हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब आज फ्रेंड्स में आपके साथ शेयर करने जारी हूँ दिन में मेकप करते समय परते ही साफ धानिया दिखेंगी ज़्यादा खुबसूरत और इससे पहले फ्रेंड्स मेरी आप से रिकरस्ट है कि आप फ्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले खुबसूरत दिखने की चाहत हर महिला को होती है इस चाहत में महिला ज़्यादा से ज़्यादा मेकप का इस्तेमाल करती है दिन हो या रात वो अपने चहरे पर मेकप लगाती है लेकिन मेकप करने के दोरान कई चोटी चोटी बातों का ख्याल रखना बहुत जरूरी होता है एक चोटी सी चूट भी पूरे लुक पर बात कर देती है इसलिए मेकप करते समय इस बात का ध्यान रखे की मेकप समय के अनुसार ही हो यानि दिन और रात का मेकप हमेशा अलग तरह का होना चाहिए अगर आप दिन के समय ज़्यादा मेकप करती हैं तो इन बातों का ध्यान रखे इससे आपकी मैक अप से जुड़ी कुछ परेशानिया जरूर कम हो जाएंगी दिन का मैक अप चुबने वाला या भड़किला पिल्कुल भी नहीं होना चाहिए दिन में मैक अप करते समय काजल का इस्तेमाल जरूर करें दिन के वक्त गाड़े रंग का शेडो लगाने से बचें और अगर लगाना ही है तो निर्टर कलर का इस्तेमाल कीजिए लिपिस्टिक को ग्लॉस के साथ लगाना बहतर होगा मैक अप करने से पहले सुनिश्यत कर लेगी आपका चहरा पूरी तरह साफ हो टॉनर का इस्तेमाल करके मैक अप लगाने से मैक अप फैलता नहीं है भूल कर भी दिन के समय में किये गया मैक अप में क्लीटर का इस्तेमाल ना करें दिन में धूप और गर्मी के करण आपका मैक अप खराब हो सकता है इसलिए हमेशा waterproof beauty product का ही इस्तेमाल करें मैक अप करने से 20 मुट पहले sunscreen लगाना ना भूलें Thank you friends अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के साइड में notification bell आई करें उस पे क्लिक करना ना भूलें अगर आप कोई problem है तो आप मुझे नीचे comment box में comment कर सकते हैं मैं आँगी हर रोज एक नई वीडियो के साथ जो आपकी परेशानियों पर आधारित होंगी तो मिलते हैं friend next video में जब तक के लिए happy रहें बाई बाई